आज हम इस वीडियो में सीखेंगे Would Rather जो के यूज होता है जब हम किसी दो काम को compare करते हैं कि मैं ये करने के बजाए ये करूँगा जैसे के मैं फेल होने के बजाए महनत करूँगा मैं चाई पीने के बजाए खाना खाऊंगा मैं सेनिमा जाने के बजाए शॉपिंग करने जाऊंगा चलें आप कुछ एग्जैम्पिन्स देखते हैं ताके आप गुर्ड रादर को सही तरीके से यूज़ कर सके तीचर दो टॉपिक्स हैं साइंस या मेट किस टॉपिक्स के बारे में लिखना चाहोगे या पसंद करोगे There are two topics, science और मेट which would you rather write about Student, मैं मेट के बजाए science के बारे में लिखूँगा मुझे लगता है मैं science में भेतर हूँ I would rather write about science than math I think I am better at science अब और examples देखते हैं Affirmatives मैं fail होने के बजाए महनत करूँगा I would rather work hard than fail अगर आपको negative sentence बनाना हो तो आपको would rather के बाद not use करना पड़ेगा जैसे के मैं थका हुआ हूँ मैं इस शाम बाहिर नहीं जाऊँगा I am tired I would rather not go out this evening इस sentence में देल नहीं है क्यूंकि comparison sentence के अंदर नहीं है मगर conversation में है कि इस शाम में बाहिर नहीं जाऊँगा मगर रोजाना जाता हूँ या कल जाऊँगा ठीक है और अगर आपको interrogative sentence बनाना हो तो आपको would को subject से पहले use करना पड़ेगा जैसे के तुम मुझसे university में मिनला पसंद करूगे या hotel में would you rather meet me at the university or hotel interrogative sentences में ज़्यादा तर और and, and का use होता है जैसे के हमने sentence में किया ठीक है वो juice पीने के बजाए दूद पिएंगे they would rather drink milk than drink juice तुम मुवी घर पे टीवी में देखोगे या इसके बजाए थेटर जाके देखोगे would you rather watch movie on TV or go to a movie theater मैं चाय पीने के बजाए खाना खाऊँगा I would rather eat food than take tea हम काम पे जाने के बजाए साहिल पे जाएंगे we would rather go to the beach than go to work क्या any Italian खाना खाएगी या इसके बजाए पाकिस्तानी खाना या तो इस sentence ऐसे भी हो सकता है क्या any Italian खाना पसंद करेगी या पाकिस्तानी खाना तो इन दोनों sentences के लिए English में एकी sentence होगा would any rather eat Italian food और पाकिस्तानी खूट मैं जफर से माफिय मांगने के बजाए मरने को तरजी दूँगा I would rather die than apologize to suffer कल हम पार्क जाने के बजाए स्विमिंग करने जाएंगे we would rather go swimming than go to the park tomorrow कर दो